हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? सब स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये देखिए मसाला Bread Pav, जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तीखा, चटपटा, खट्टा, मीठा सारा फ्लेवर आएगा इसमें और बहुत ही ईजिली बन के तैयार हो जाएगा। तो बच्चों के लिए नाश्ता हो या टिफ़िन, बहुत ही ईजिली और हेल्दी, साथ में टेस्टी भी होता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम मसाला Bread Pav बनाने के लिए इसमें हम पैन में हम एक छोटी चम्मच सरसों का तेल डाल देते हैं। ज़्यादा हमें तेल ऐड नहीं करना है, हमें एक छोटी चम्मच करना है। तो यहाँ हमारा तेल अच्छे से जब गर्म हो जाए तो एक छोटी चम्मच जीरा डाल देते हैं। जब जीरा हमारा अच्छे से चटक जाए तो यहाँ हम बारीक कटा हुआ एक प्याज डाल देते हैं, एक बारीक कटा हुआ गाजर डाल देते हैं। साथ में यहाँ हम हरी मिर्च डाल देते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो स्किप भी कर सकते हैं इसे। उसके बाद यहाँ मेरे पास हरे मटर थे तो वो भी डाल देते हैं। अगर आपके पास और भी सब्जियाँ तो और ऐड कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच हल्दी डाल देते हैं, एक छोटी चम्मच धनिया जीरा का पाउडर डाल देते हैं, आधी छोटी चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर डाल देते हैं और एक छोटी चम्मच यहाँ हम नमक डाल देते हैं। आप अपने स्टफ़ी चोखे के हिसाब से आप डाल सकते हो। तो यहाँ हम स्टफ़ी तैयार कर रहे हैं आलू का, तो आलू आप आलू आलू के हिसाब से आप नमक ऐड कर सकते हो। उसके बाद सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाएंगे ताकि अच्छे से मसाले भी पक जाए और हमारी सब्जियां भी साथ में पक जाए। तो दोनों हमारे साथ में पक जाए, इसलिए हम सारी चीज़ों को एक साथ डाल देते हैं और सारी चीज़ें हमारी अच्छे से पक जाएंगी। तो हम बीच बीच में चलाते रहें, ये देखिए, और इसको बिल्कुल अच्छे से हम पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ हम सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे बिल्कुल, ताकि हमारी सब्जियां भी और मसाले अच्छे से पक जाए और सब्जियां भी साथ में पक जाए। तो यहाँ हम दो से तीन मिनट भूनने के बाद यहाँ हमारी सब्जियां पक गई है। उसमें हम तीन उबला हुआ आलू हम ऐड कर देते हैं, जो हम पहले से पका के रखे थे, मतलब उबाल के रखे थे। तो आलू को मैश करके डाल देंगे और सारी चीज़ों को फिर अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से हम मिला लेंगे। नमक हम पहले से ही ऐड कर किए थे, अगर आप चाहें तो कम लगे तो आप ऊपर से भी डाल सकते हैं। ये देखिए, और ऐसे मैसर से हम मसल देंगे सारी चीज़ों को, गाजर, मटर, आलू सब अच्छे से मिल जाए इसमें मसाले, इसलिए हम इसको अच्छे से मसल देंगे। ये देखिए, बिल्कुल अच्छे से मसल देंगे ताकि हमारा सारा चीज़ अच्छे से मैश हो जाए और सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए एक दूसरे में। ये देखिए, तो यहाँ देखिए हम अच्छे से मसल दिए हैं और यहाँ हमारा सारा चीज़ अच्छे से मिल गया है और यहाँ हमारा स्टफ़ी तैयार है। स्टफ़ी को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और गैस को बंद कर देंगे। तो यहाँ हमारा स्टफ़ी भी तैयार है। ये देखिए ठंडा भी हो गया है ये। और देखिए कितने देखने में अच्छा लग रहा है। साथ में यहाँ हमारा पाव है। पाव को आप चाहे तो ऐसे हाथों से तोड़ सकते हैं या फिर चाकू से भी। तो जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे आप तोड़ लीजिए। तो चलिए चलते हैं, आप बना लेते हैं मसाला Bread Pav. इसको दबेली भी बोलते हैं। ये देखिए इसको हम बीच से ऐसे चाकू से कट लगा लेंगे। एक अनारदाना इसमें ऐड करेंगे, इसलिए एक अनारदाना चिपक गया इसी में। ये देखिए साथ ही में सब कर रहे थे ना इसलिए। ये देखिए ऐसे ज्वाइंट करके ऐसे काट लेंगे। और तवा तवा हमारा पहले से गर्म था तो इसमें हम बटर ऐड कर लेते हैं। इसको अच्छे से पिघलने देंगे। जब हमारा अच्छे से मतलब तवा गर्म हो जाए उसके बाद ऐसे ब्रेड को अच्छे से सेक लेंगे पाव को। ये देखिए इसको अच्छे से हम सेक लेंगे। ज़्यादा हमें नहीं सेकना, बस दो मिनट, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा करेंगे तो ये जल जाएगा, तो इसलिए बस दो मिनट के लिए सेक लीजिए। एक होता है ना नाम के लिए बस सेकना है, तो बस थोड़ा सा ही सेकना है, हल्का सा, ज़्यादा नहीं। इससे क्या होता है वो अंदर से भी क्रिस्पी रहता है थोड़ा सा और टेस्टी होता है। तो चलिए चलते हैं बना लेने। तो सबसे पहले यहाँ देखिए हम तैयार करके पहले से रखे थे अनारदाना, नमकीन, बारीक कटा हुआ प्याज, नींबू सॉस और साथ में बारीक कटा हुआ धनिया। तो क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ हम दो चम्मच यहाँ सॉस लगा लेते हैं, टमाटो केचप। अगर आप हरी मिर्च हरी चटनी बनाए हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ हम ऐसे स्टफ़ी लगा लेंगे जो पहले से हम तैयार करके रखें थे वही। उसके बाद हम उसमें क्या करेंगे, ऐड करेंगे प्याज, ऊपर से अनारदाना। आहा, इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है, चटपटा मीठा सा। उसके बाद धनिया पत्ता, थोड़ा सा हम नींबू निचोड़ देंगे। उसके बाद ऐसे ऐड कर देंगे इसको। ऐड करने के बाद यहाँ हमारे पास सेव भुजिया था थोड़ा सा, तो ताकि ये टेस्ट में भी अच्छा है और देखने में भी अच्छा लगे। ये देखिए ऐसे इसमें चारों तरफ से चिपका देंगे, मतलब ऐड कर देंगे। और यहाँ हमारा मसाला Bread Pav तैयार है। ऐसे ही हम सारे तैयार कर लेते हैं, यहाँ दूसरा भी तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम सॉस लगा लेंगे, दो छोटी चम्मच।
सॉस लगाने के बाद जो यहाँ हम स्टफ़ी तैयार किए थे वो ऐसे ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच से भी कर सकते हैं। ऊपर से हम बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और यहाँ हम अनारदाना ऊपर से डाल देंगे। इसका फ्लेवर और प्याज का बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप बच्चों को दीजिए, बहुत ही पसंद आएगा। साथ में यहाँ हम हरा धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा नींबू निचोड़ देंगे तो ये तीखा, चटपटा, मीठा बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। ये देखिए, साथ में यहाँ से भुजिया रख लेंगे और ऐसे ऐड कर देंगे, ऐसे चिपका देंगे ताकि बच्चे खुश होके खाए। वैसे भी वो भुजिया नमकीन ऐसे तीखा चटपटा खाते हैं। तो ये देखिए, तो हमारा सारा तैयार है। तीसरा भी हम कर लेते हैं, बिल्कुल वैसे ही। आप एक बार ऐसे बना लेंगे तो फिर मतलब बार बार बनाएंगे, इतना टेस्टी लगता है। तो आप ज़रूर एक बार ट्राई करिए। ये तीखा मीठा चटपटा सारा फ्लेवर आएगा इसमें। खट्टा मीठा चटपटा बोलना चाहिए था। <laughs> ये देखिए, नींबू का खट्टा, अनार का मीठा और चोखे का, मतलब सब चीज़ का बहुत ही टेस्टी ये फ्लेवर आता है। खट्टा मीठा चटपटा नमकीन का ये देखिए साथ में। तो यहाँ हमारे सारे तैयार है मसाला Bread Pav. इसको दबेली भी बोलते हैं। बिल्कुल देखिए कितना अच्छा लग रहा है। जितना अच्छा देखने में लग रहा है उतना अच्छा खाने में भी लगेगा। चलिए चलते हैं, इसको और भी थोड़ा सा क्रिस्पी बना लेते हैं बाहर से। तो यहाँ हमारा तवा पहले से ही गर्म था, उसको हम एकदम लो फ्लेम पे छोड़ दिए थे क्योंकि ये पाँच मिनट में बन जाएगा तो हम इस पे गर्म कर लेंगे। फिर से हमारा तवा गर्म नहीं करना पड़ेगा। तो इसको हम तवे पे थोड़ा सा बटर लगा के फिर से सेक लेंगे। दो मिनट इस साइड से, दो मिनट पलट के। तो ये बहुत ही बाहर से क्रिस्पी, अंदर से चटपटा सा बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए हमारा सिक गया है, हम हाथों से ही पलट देते हैं, आप चाहें तो पलटे से भी पलट सकते हैं। ये गुलटिया मार रहा है। <laughs> गुलटिया समझते हैं। <laughs> तो हम दोनों तरफ से थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सेक लेंगे। और गैस बंद कर दिए क्योंकि हमारा तवा गर्म है, इसलिए हम गैस को बंद कर दिए थे और थोड़ा सा सेक लिए। उसके बाद उस पर छोड़ दिए थे तवे पर ही। और ये देखिए हमारा चटपटा सा नाश्ता तैयार है, मसाला Bread Pav, जो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। और झटपट से बन जाता है ये। अगर आप आलू पहले से उबाल के रखो तो मुश्किल से पंद्रह मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगा। तब बच्चों को टिफ़िन नाश्ता दे सकते हैं।
इसको हम थोड़ा सा सजा लेते हैं तो ऊपर से हम और भी कटा हुआ प्याज डाल देते हैं बारीक। थोड़ा सा हम अनार दाना डाल देते हैं। थोड़ा सा हम धनिया पत्ता डाल देते हैं। थोड़ा ये और भी ज़्यादा कलरफुल दिखे, ये देखिए। उसके बाद यहाँ हम सेव भुजिया डाल देते हैं और इसे प्लेट में सजा देते हैं। अगर आपको और भी ज़्यादा ज़रूरत है तो प्याज आप इसमें वैसे ही ऐड कर लीजिए, जैसे हम सेव भुजिया ऐड कर रहे थे। अनारदाना साथ में सेव भुजिया। और यहाँ हमारा खट्टा मीठा चटपटा सा मसाला Bread Pav तैयार है। इसको दबेली भी बोलते हैं मतलब दबेली भी तैयार है। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा। और ऊपर से हम नींबू थोड़ा सा निचोड़ देते हैं। तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा, ख़ास तौर पे बच्चों के लिए। बच्चे क्या, बड़ों को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो बचे हुए पाव से आप बहुत ही ईजिली ये बना सकते हैं चटपटा सा नाश्ता, जो बहुत ही ईजिली और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई करिए। आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। प्लीज़ वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।